दोस्तों, तारक मेहता सीरियल में हम सबको पता है कि दया भाभी की Entry होने वाली है और यहाँ पर दोस्तों Diwali का जो त्योहार है ना, वो मतलब कितना लंबा चलने वाला है, कितना लंबा दिन होने वाला है। क्योंकि दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि इसी कारण से, क्योंकि उनको Diwali का दिन बहुत लंबा खींचना था, इसी वजह से उन्होंने Diwali के आसपास ये Diwali वाली स्टोरी नहीं रखी। क्योंकि वो Diwali के आसपास रखते ना तो रियल लाइफ वाली Diwali तो कब की जा चुकी होती, लेकिन इनकी Diwali पता नहीं कब तक चलती। इसलिए इन्होंने Diwali की स्टोरी ही थोड़े टाइम बाद की रखी है। लेकिन दोस्तों फिर भी ये लंबी चले जा रही है, मतलब Diwali का दिन इनका कितना लंबा चलने वाला है भगवान ही जानता है, क्योंकि दोस्तों ये कयामत का दिन है, क्योंकि इस दिन दया भाभी की Entry होने वाली है। गाइस जैसा कि हमने प्रीवियस वीडियो में बात किया था ना कि ये कोई पुलिस इंस्पेक्टर हो सकते हैं, क्योंकि चालू पांडे मतलब इस तरह से बिहेव कर रहे थे कि उन्हीं के कोई पुलिस फोर्स के बंदे को जेठालाल ने धमकाया, तभी इतने ज़्यादा वो हो रहे थे, लेकिन वो जेठालाल ने किसी लेडीज़ को धमकाया। अब दोस्तों कंफ्यूजन के बारे में तो हम ऑलरेडी बात कर चुके थे कि सुंदरलाल के नंबर किसी और के पास होगा, तो ये गलतफहमी हुई है। लेकिन इस बीच दोस्तों कुछ भी नहीं इस चीज़ का हिंट दिया जा रहा कि दया भाभी की Entry कैसे और कब होने वाली है। और मोस्टली लोग तो श्योर हैं कि भाई दया भाभी की Entry नहीं होएगी। लेकिन दोस्तों मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं हमेशा ही सोचा करता था कि दया भाभी की जब भी Entry दिखाएंगे तो कुछ ना कुछ सस्पेंसफुल स्टोरी के साथ ही दिखाएंगे, कुछ लंबी स्टोरी होगी, फिर दया भाभी की Entry करवाएंगे। और ऐसा लग भी रहा है कि उसी तरह की कुछ स्टोरी ही चल रही है। बाकी देखते हैं दोस्तों कि दया भाभी की Entry होती है या नहीं। बाकी मुझे लग रहा है कि इस बार हो ही जाएगी और उसके क्या क्या रीज़न है ये हम ऑलरेडी बात कर ही चुके हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आप zomato पर हंड्रेड रुपीज़ का फ्री में order करना चाहते हो तो उसके लिए डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना। तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बने रहिए दोस्तों Bollywood Talk के साथ अपकमिंग वीडियोज़ के लिए।